Find frequency of oscillation. इस तरह के क्वेश्चन जिसमें आपको फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो सबसे पहले आपको रीस्टोरिंग फोर्स की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। रीस्टोरिंग फोर्स हम बोलते हैं restoring force directly proportional minus Y, और रीस्टोरिंग फोर्स इक्वल्स टू हम लिखते हैं माइनस के वाई के equal. Restoring force directly proportional displacement of block, और नेगेटिव साइन इंडिकेट करता है कि जो फोर्स की डायरेक्शन है वो जो है वो डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट डायरेक्शन में होती है। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, बोर्ड पर मैंने कुछ एग्जांपल लिए हैं। यहाँ पर स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम बनाया, पर स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम में आप देखेंगे तो ब्लॉक जो है वो स्प्रिंग से डायरेक्ट कनेक्ट नहीं है, ब्लॉक जो है वो स्प्रिंग से पुली की हेल्प से कनेक्ट है। तो और पुली जो हम यूज में ले रहे हैं वो फ्रिक्शन लेस मासलेस पुली हम यहाँ पर यूज में ले रहे हैं। तो आपको अगर यहाँ पर जो है फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो उस कंडीशन में आप देखें कैसे करना है आपको। हाँ बेटा ध्यान दें, सबसे पहले हम मान लेते हैं यहाँ पर ये इसका अपना वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में mg होगा। ठीक है, अपवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पर टेंशन बना सकते हैं, यहाँ से भी टेंशन आप डाउनवर्ड बना सकते हो। टेंशन हमेशा रिजिड एंड पर आउटवर्ड बनाते हैं, तो ये रिजिड एंड है, इससे आउटवर्ड यहाँ से भी बना सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ टेंशन और इस वाले रिजिड एंड से आउटवर्ड डायरेक्शन ऊपर बना सकते हो। ये पूरा सिस्टम अभी बैलेंस है। ठीक है, इस तरह की कंडीशन है। राइट साइड में टेंशन टी एम जी से बैलेंस हो रहा है और लेफ्ट साइड में जो टी है वो स्प्रिंग फोर्स से बैलेंस है। स्प्रिंग जो है वो इनिशियली स्ट्रेस्ड है, थोड़ा सा इसका डिस्प्लेसमेंट है, पर अभी पूरा सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम पोजीशन पर है। ठीक है, अब ये अभी ऑसिलेट नहीं हो रहा है, इससे हमें ऑसिलेट करना है तो एक एक्सटर्नल फोर्स यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैंने एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया, आप देखें इधर ध्यान से, ये एक्सटर्नल फोर्स मैंने यहाँ पर अप्लाई किया। मान लेते हैं ये एक्सटर्नल फोर्स एफ एक्सटर्नल है। तो उस कंडीशन में जब आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे तो ब्लॉक का एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में वाई आएगा। ठीक है, ब्लॉक का ये एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट है, पहले भी जब आपने यहाँ पर जो है वेट की वजह से भी डिस्प्लेसमेंट था, पर हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं। तो जब आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे तो ये आपका एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट जो है वो वाई है। ठीक है, अब देखें इधर ध्यान से, जब आप यहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं तो इस तरफ आप टेंशन को भी इंक्रीज करेंगे, यहां भी टेंशन इंक्रीज हो गया। अब देखें बेटा, जब आप एक्सटर्नल फोर्स को रिमूव कर देते हैं, हटा देते हैं, तो उस कंडीशन में जो थ्रेड में ये एक्स्ट्रा टेंशन है डेल्टा टी, ये हमारे लिए जो है वो रीस्टोरिंग फोर्स बनेगा। ये वापस से उस ब्लॉक को अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा और ऑसिलेट करेगा। क्लियर है? अब देखें आप ध्यान से किस तरीके से हम इसकी डेल्टा टी की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो आप यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखेंगे तो हम बोल सकते हैं डेल्टा टी जो एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट हुआ था स्प्रिंग का, तो उसके लिए हम लिख सकते हैं डेल्टा टी जो है वो इक्वल है के वाई के।
ठीक है, यहाँ पर डेल्टा टी लिखते हैं ब्लॉक के लिए, तो हम इसको लिख देते हैं के इक्विवेलेंट, और ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट भी इस क्वेश्चन में तो y है, तो आपने लिख दिया ये के वाई के इक्वल। Y को आप कैंसिल आउट करेंगे तो आपको के इक्विवेलेंट की वैल्यू जो है वो के मिलेगी। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हम लिखते हैं तो one by two pi root K equivalent upon M, तो उस कंडीशन में आपको फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी one by two pi root K की वैल्यू के है यहाँ पर और एम लिख दिया यहाँ पर। ठीक है, ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सा था, कॉन्सेप्ट आपको हो सकता है थोड़ा सा कम समझ में आया हो, एक बार फिर से आप इसको रिवाइज करें। देखें इधर ध्यान से। हाँ बेटा, सबसे पहले ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसका वेट एम जी, ठीक है, अपवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पर टेंशन इस तरीके से हम बना सकते हैं, ये टेंशन टी है। ठीक है, इसी तरीके से आप यहाँ भी टेंशन बता सकते हैं, ये टेंशन टी है, यहाँ से भी आप टेंशन बता सकते हैं, ये टेंशन टी है। ठीक है, अब देखेंगे तो स्प्रिंग में भी टेंशन होगा, यहाँ बना सकते हैं हम, और इस फिक्स पॉइंट से यहाँ भी बना सकते हैं। इसे मैंने लिख दिया यहाँ पर, ये जो टेंशन है यहाँ पर इसे लिख दिया टी डैश के इक्वल है। अभी पूरा सिस्टम बैलेंस है। अब इस पर मैं एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करता हूँ, ये मैंने एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया, और जब आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे तो एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट आएगा। ये ऑब्जेक्ट का एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट है, ये आपका वाई है। जब आप इस ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट देखेंगे तो वाई होगा, तो उस कंडीशन में स्प्रिंग का जो डिस्प्लेसमेंट आएगा वो y बाई टू के इक्वल होगा, क्योंकि उस कंडीशन में दोनों थ्रेड देखें ध्यान से, यहाँ से और यहाँ से दोनों से मिला के अगर y डिस्प्लेस हुआ है तो स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट हम बोल सकते हैं y बाई टू के इक्वल होगा। ये हम प्रीवियस क्वेश्चन में सॉल्व कर चुके हैं। आप देखें इधर ध्यान से, सबसे पहले यहाँ पर जब आप एक्स्ट्रा यहाँ पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो टेंशन बढ़ा दिया मैंने, ये टेंशन हो गया डेल्टा टी, इस तरफ भी टेंशन की वैल्यू डेल्टा टी इंक्रीज हो गई, यहाँ भी लिख देते हैं ये प्लस डेल्टा टी। ठीक है, यहाँ भी टेंशन इंक्रीज हो गया, इसे मैंने लिख दिया डेल्टा टी डैश। ये जो डेल्टा टी है बेटा, ये डेल्टा टी हमारे ब्लॉक के लिए ये आपका यहाँ पर रिस्टोरिंग फोर्स बन सकता है। ठीक है, अब देखें इधर ध्यान से, सबसे पहले इसे अगर बैलेंस करते हैं तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्स्ट्रा फोर्स जो है वो डेल्टा टी टू टाइम्स है, और ये इक्वल है किसके, यहाँ पर extra force delta T dash के। ठीक है, अब वैल्यू लिखता हूँ यहाँ पर टू, डेल्टा टी की वैल्यू लिखेंगे यहाँ पर, तो हम लिखेंगे के इक्विवेलेंट, ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट है y इक्वल्स टू, यहाँ पर हम डेल्टा टी डैश की वैल्यू लिखते हैं तो आप स्प्रिंग कांस्टेंट लिखेंगे के, और स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट मैंने बोला ये y बाई टू इसका डिस्प्लेसमेंट है। ठीक है, y आप कैंसिल आउट करेंगे तो के इक्विवेलेंट की वैल्यू जो आपको मिलती है वो होती है k बाई फोर के इक्वल। ठीक है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का formula one upon two pi root K by M, ये के इक्विवेलेंट है, एन इक्वल्स टू आप लिखते हैं तो one upon two pi root K equivalent की वैल्यू आप लिखेंगे तो के बाई फोर एम के इक्वल। इस तरीके से आप फ्रीक्वेंसी यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं। एक एग्जांपल और देखें आप लोग। हाँ बेटा, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में अगेन इसका वेट ये एम जी, ठीक है, यहाँ पर हम बना सकते हैं टेंशन टी, यहाँ भी आप बना सकते हैं टी डैश, और आप यहाँ भी बना सकते हैं टी डैश, ठीक है। ये पूरा एक सिंगल वायर है, तो अगर टेंशन यहाँ टी डैश है तो इस जगह भी टी डैश ही बनाना है आपको, ठीक है। अब फिर से इस डायग्राम में देखें, एक्स्ट्रा इस पर जो मैंने फोर्स अप्लाई किया वो है आपका यहाँ पर, ये फिर से एफ एक्सटर्नल, इस एक्सटर्नल की वजह से पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट, ये डिस्प्लेसमेंट अगेन वाई इसका डिस्प्लेसमेंट है। अब देखें ध्यान से, जब आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं, टेंशन यहाँ बढ़ा दिया आपने तो ये हो गया डेल्टा टी। इसी तरीके से यहाँ भी टेंशन की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी तो आप यहाँ लिखेंगे डेल्टा टी डैश, और इसी तरीके से यहाँ भी डेल्टा टी डैश, ठीक है। अब देखें ये आपका एक्स्ट्रा फोर्स जो है, जो है हमारे लिए रिस्टोरिंग फोर्स बन रहा है डेल्टा टी, वो इन दोनों से बैलेंस हो रहा है, तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर delta T equals to two delta T dash, ठीक है। डेल्टा टी की वैल्यू लिखते हैं तो मैंने लिखा यहाँ पर के इक्विवेलेंट, ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट वाई, ये लिखा वाई इक्वल्स टू लिखा टू। अब बेटा आपको डेल्टा टी डैश लिखना है तो स्प्रिंग कांस्टेंट तो मैंने लिख दिया के है। अब देखें आप ध्यान से, जब ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट वाई होगा तो इस स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट टू वाई के इक्वल होगा। क्यों? क्योंकि ये पूरा पुली अगर वाई डिस्प्लेस हो रहा है तो इस डायरेक्शन में भी डिस्प्लेसमेंट वाई आना चाहिए और इस डायरेक्शन में भी डिस्प्लेसमेंट वाई होना चाहिए। ये तो आपका यहाँ पर जो थ्रेड है या कोई भी वायर है वो तो स्ट्रेच हो नहीं सकता है, इसका मतलब स्प्रिंग को स्ट्रेच होना है दोनों तरफ के लिए, इसका मतलब इसका डिस्प्लेसमेंट हम बोल सकते हैं टू वाई के इक्वल होगा, ठीक है। यहाँ भी आप वाई को कैंसिल आउट करेंगे तो के इक्विवेलेंट की वैल्यू आपको मिलेगी किसके इक्वल, फोर के के इक्वल। और फ्रीक्वेंसी आप लिखते हैं तो आपने लिखा one by two pi root K equivalent upon M, frequency equals to one upon two pi root K equivalent की वैल्यू आप लिखेंगे तो फोर के अपॉन एम के इक्वल। इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स में जो है वो फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड की वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर है?